गाइस, कैसे हो आप सब। मान लो कि आप delhi शहर रहने आते हो एज अ स्टूडेंट या एज अ वर्किंग प्रोफेशन, चाहे आप एक लड़की हो या फिर लड़के, और आपकी जो बजट होती है यहाँ पे रहने की वो बहुत कम होती है, लाइक दस हज़ार या फिर दस हज़ार के भी अंदर पाँच हज़ार। तो इतने पैसे में आप कैसे यहाँ पे रूम ढूंढोगे? क्योंकि आप अक्सर delhi में जब रूम देखने जाते हो तो आपको रूम की प्राइसेस इतनी ज़्यादा बता दी जाती है जो आपकी बजट से बहुत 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 ज़्यादा हाई रहती है, और तब आप उस टाइम पे प्रेशर में पड़ते हो, तब आप उस टाइम पे पैनिक करते हो, टेंशन में आ जाते हो कि कैसे अब हम delhi में सर्वाइव करेंगे, क्योंकि हमारी जो बजट है वो बहुत कम है। ये चीज़ होती है अक्सर लोगों के साथ। तो आज की वीडियो में मैं आपको तीन चार ऐसे टिप्स बताने वाला हूँ वीडियो के एंड तक, जो कि मेरी खुद की एक्सपीरियंस है, जिसके तहत आप delhi में बहुत ही कम प्राइस में रह सकते हो और एक क्वालिटी जिंदगी बिता सकते हो। ऐसे ही नहीं ऐरे गैरे तरीके से रह लोगे, मतलब एक क्वालिटी जिंदगी, साथ ही साथ आपकी सेफ्टी सिक्योरिटी भी हो, वो जो कि फर्स्ट प्रायोरिटी होती है मेरे हिसाब से। एंड सेकंड, ये वीडियो कहीं से भी स्पॉन्सर्ड नहीं है, मतलब किसी फ्लैट या पीजी या किसी वेबसाइट से वो सारी चीज़ें नहीं है। ये वीडियो मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, क्योंकि हमेशा से मैं बजट को प्रायोरिटी देता हूँ, क्योंकि मैं भी एक मिडिल क्लास फैमिली से आता हूँ और मेरे लिए भी पैसा बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। मैं बहुत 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 ज़्यादा पैसे नहीं खर्च करता हूँ किसी भी चीज़ में। पैसे को अच्छे से मैनेज करना मुझे, मतलब ये चीज़ जो है मेरी हमेशा प्रायोरिटी रही है। वो कैसे, let's start. Okay, सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको delhi आने से पहले ही अपने रूम को देख लेना है। हाँ जी, मैं अगेन बोल रहा हूँ कि ये वीडियो को प्लीज एंड तक देखो, मैं कुछ ऐसे टिप्स बताने वाला हूँ जो शायद आपको कोई भी नहीं बताएगा। एज अ ब्रदर मैं आपको ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ। ओके, तो सबसे पहले आपको delhi में आने से पहले ही अपने रूम को देख लेना है। वो कैसे? delhi में आने से पहले ही आपको कुछ ऐसे वेबसाइट्स है जो जहां पे आप अपनी रूम्स को देख सकते हो, और वो भी काफ़ी कम प्राइस में। वो कैसे? कुछ ऐसे वेबसाइट्स है लाइक मैजिक ब्रिक्स। सबसे पहली मेरी खुद की पसंद बहुत ज़्यादा है इस वेबसाइट से। मैजिक ब्रिक एक ऐसी वेबसाइट है जहां पे आप भाई, मतलब टू बी ऑनेस्ट, कम प्राइसेस में आप फिल्टर कर सकते हो वहां पे जाके जितनी भी आपको प्राइस की रूम चाहिए, एज मतलब एक लड़की के लिए या लड़के के लिए या फिर किसी लोकेशन में चाहिए पर्टिकुलर, वो भी आप देख सकते हो। तो स्पॉन्सर्ड वगैरह नहीं है भाई, टेंशन मत लो, ये मैं एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, मैंने भी मैजिक ब्रिक से लिया है रूम। तो मैजिक ब्रिक सेफ भी होता है। वहां से आपको क्या करना है, वहां से आपको रूम देखना है, कम प्राइसेस के जितने भी आपकी बजट हो वहां पे आप फिल्टर कर सकते हो। फिल्टर करने के बाद जितने भी प्राइसेस में आपको रूम वहां दिखेंगे वो रूम को आपको उसके जो ओनर होंगे उस ओनर के आपको नंबर को उठाना है और बाद में उनको कॉल करके बोलना है, और कॉल करके उन्हें यह बताना है कि आप हमें पहले रूम की फोटो भेजो, क्योंकि समटाइम्स क्या होती है ना कि रूम के नाम पर स्कैम्स भी होती है, तो आपको वो चीज़ ध्यान में रखना है। व्हाट्सएप में आपको फोटो सेंड करेंगे और उन्हें आपको बोलना है जिस भी लोगों से आप बात करो कि हम ब्रोकरेज नहीं देंगे। हाँ जी, आपको ब्रोकरेज फ्री रूम में जानी है। ब्रोकरेज क्या होती है? ब्रोकरेज ये चीज़ होती है, delhi में ब्रोकरेज के नाम के बहुत ज़्यादा स्कैम्स होती है। मतलब कि आपको जितने का रूम दिखाएंगे लोग, ठीक है, मान लो दस हज़ार की रूम आपको दिखाई जाती है, तो दस हज़ार के रूम्स की जो एक मंथ मान लो दस हज़ार है, तो उसका जो आधा है मतलब पाँच हज़ार, वो as a brokerage first time में जो ओनर होता है वो ले लेता है, या फिर ब्रोकर हो ले लेता है जो उस रूम को दिखाता है आपको। तो ये चीज़ में आपको नहीं फंसना है, ये चीज़ में बहुत लोग फंस जाते हैं। तो ब्रोकरेज फ्री रूम भी आपको आराम से मिल जाएंगे, आपको वैसे रूम ही खोजने हैं और वैसे रूम ही देखने हैं। ओके, नहीं तो भाई अगर आप एक्स्ट्रा पैसे दे सकते हो तो आपकी मर्जी, ये मेरे तरफ से टिप रहेगा। दूसरा थर्ड नंबर चीज़ कि आपको ओ एल एक्स जैसे वेबसाइट है, वहाँ भी आपको रूम देखने को मिल जाएंगे। ओ एल एक्स एक बहुत ही ट्रस्टेड वेबसाइट है। रूम की बात करूँ अगर तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, वेबसाइट से कोई काम नहीं करना है भाई, टू बी ऑनेस्ट। आपको ओ एल एक्स वेबसाइट पर जाना है, वहाँ पे प्रॉपर्टीज नाम की एक सेक्शन है, प्रॉपर्टीज में आपको pg Flat रूम्स वगैरह दिख जाएंगे, उसे खोलना है, पर्टिकुलर लोकेशन सेट करना है, फिल्टर में जाके अपनी प्राइस को कम करना है। कम करने के बाद आपको देखना है जो भी रूम दिखेंगे उसके ओनर से वहीं पे चैट करना है या उसकी नंबर उठानी है, नंबर उठाने के बाद उन्हें कॉन्टैक्ट करना है एंड अगेन उन्हें बोलना है आप व्हाट्सएप पे फोटो सेंड करो, बस इतनी चीज़ करनी है। और भी बहुत सारे वेबसाइट्स है लाइक घर देखो डॉट कॉम एंड ऑल, ये कुछ ऐसे वेबसाइट्स है जो मैंने खुद से यूज़ करा है। कोरा पे भी आपको देखने को मिल जाएगा, कोरा पे आप सर्च करोगे तो कोरा में भी बहुत लोगों ने अपनी ओपिनियन दे रखी होंगी कहाँ पे रूम्स वगैरह मिलेंगे, किस तरीके से मिलेंगे, ठीक है। एंड अगेन एक चीज़ मैं बता रहा हूँ कि आपको अपनी सेफ्टी के साथ नहीं कॉम्प्रोमाइज़ करना है, भले आपको एक हज़ार ज़्यादा देना पड़े ना, एक हज़ार ज़्यादा दे देना, बट सेफ्टी आपकी प्रायोरिटी होनी चाहिए। अब मैं आपको बताता हूँ तीसरे नंबर पे, तीसरा या चौथा कुछ भी हो सकता है, तो चौथा नंबर जो मेरा टिप होगा कि आपको को मैं कुछ एक लोकेशन बता देता हूँ, कुछ ऐसी लोकेशन जहां पे रूम्स आपको बहुत सस्ते में मिल जाएंगे। वो कौन कौन से, सबसे पहले सुनो। सबसे पहले आती है लक्ष्मी नगर delhi में, जिसके ऊपर मैंने कंप्लीट टूर बता रखा है, कंप्लीट अपनी एक व्लॉग वीडियो बनाई है। वहां पे आपको बहुत ही कम प्राइजेस में रूम देखने को मिल जाएंगे। लक्ष्मी नगर बहुत अच्छा जगह है और जहां पे आपको चालीस चालीस रुपए में थाली मिल जाएंगे खाने पीने को, तो बहुत सही प्ले, प्लेस है आप रहने के लिए। मैं तो चालीस रुपए की थाली खाता हूँ, आप उससे ज़्यादा खा सकते हो तो आपकी मर्जी, बट कम प्राइजेस में अगर आप बात करो तो लक्ष्मी नगर बहुत ही बढ़िया प्लेस है। सेकंड नंबर पे आती है निर्माण विहार, वो भी लक्ष्मी नगर के बगल में है। थर्ड प्लेस में आती है आपकी गोविंदपुरी, कालका जी उसके बाद आती है आपकी गोविंदपुरी के बाद। एंड अगर साउथ delhi में अगर आप खोज रहे हो तो साउथ delhi में आपकी आती है लाइक मालवीय नगर। मालवीय नगर में थोड़ी सी महंगी मिलेगी बट आप सेफ्टी काफ़ी बढ़िया मिलेगी वहाँ पे। मालवीय नगर के बगल में ठीक साकेत है, साकेत बहुत ही बढ़िया जगह है रहने के हिसाब से, तो साकेत में भी आप देख सकते हो कम प्राइसेस में आपको वहाँ मिल जाएंगे। बट अगर आपको वहाँ पे थोड़ा सा कोना में रूम दिखाया जाता है ना, लाइक अगर खोपचे में, मतलब समझ रहे हो ना, मतलब शहर के थोड़े से एंड साइड में या फिर जहाँ पे शांति है, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं आसपास, तो वहाँ रूम मत लेना, सेफ्टी कॉम्प्रोमाइज़ होगी वहाँ पे, ठीक है ना। शहर में लेना मेन, मतलब साकेत में अगर अच्छे जगह है, आसपास बहुत सारी दुकान है, ऐसे जगह पे ही रूम लेना, क्योंकि अगर आप लड़की हो या लड़के, delhi में सेफ्टी बहुत प्रायोरिटी रखती है। ये बात मैं आपको बार बार स्ट्रेस डाल के बोल रहा हूँ। उसके बाद जो आपकी जगह आती है वो आती है अमृत नगर। अमृत नगर एक बहुत ही अच्छी लोकेशन है साउथ delhi में, जहाँ पे आप रह सकते हो, जहाँ पे आपको कम प्राइसेस में रूम देखने को मिल जाएगी। अमृत नगर की लोकेशन आती है आपकी साउथ एक्सटेंशन, जो कि बहुत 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 ही ज़्यादा पॉश लोकेशन है, उसके बगल में आती है अमृत नगर, तो वहाँ देख सकते हो। बाकी अगर आप एक स्टूडेंट हो, अगर आप यहाँ पे delhi university जैसे बड़े कॉलेज में किसी कॉलेज में पढ़ने आए हो, तो आपको बता दूं कि कॉलेज के पास अगर आप रूम लोगे तो आपको एनी how महंगा ही मिलेगा। कॉलेज के पास आपको रूम सारी महंगी ही मिलेंगी। कॉलेज के थोड़ा सा अगर आप दूर ले सकते हो तो सस्ती पड़ेंगी। अब कॉलेज से दूर लोगे तो ट्रैवल कैसे करोगे? ट्रैवल के लिए मैं बोलूँगा अगर आप ठंड के सीजन में आते हो तो बस से ट्रैवल किया करो। अगर आपकी बजट बहुत टाइट है, बस भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। और गर्मी के टाइम पर अगर आप आते हो तो गर्मी में एसी बस भी चलती है, वो भी काफ़ी अच्छे है, मेट्रो से भी ज़्यादा मतलब सस्ती पड़ती है वो, तो वो आप ट्रैवल कर सकते हो। और संडे के दिन मेट्रो चले जाना यार, संडे में मेट्रो में दस रुपये ऑफ मिल जाते हैं आपको, तो वो चीज़ काफ़ी बढ़िया है। ओके, तो यही सारी थी कि आप कम पैसे में कैसे रहोगे, बट ब्रोकरेज वाली स्कैम्स में मत फंसना। और इस तरीके से आप रूम देख सकते हो। इंटरनेट पे काफ़ी सारे यूट्यूब में लोगों ने प्रमोशन कर रखा होगा पीजीज वगैरह का, वो भी अच्छा ऑप्शन आप देख सकते हो, बट वो महंगी पड़ती है फिर भी। वहाँ ब्रोकरेज आपसे नहीं लेते यूट्यूब में जो दिखाते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, बट फिर भी वो थोड़ा सा महंगा पड़ता है। सो मैं आपको सजेशन दूंगा कि अगर आपकी बजट टाइट है, जो कि ज़्यादातर लोगों की होती है, मैं समझ सकता हूँ, तो कोई बड़ी बात नहीं है, आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ, तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ है, don't worry, come prices में भी रूम यहाँ मिलते हैं और अच्छे मिलते हैं, बस थोड़ी सी जुगाड़ की जरूरत होती है, that's it. तो thank you watching this video. अगर आपको वीडियो ज़रा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करो यार, तुम्हारा भाई हूँ मैं। आगे इस तरीके से ही मैं और भी सर्वाइवल टिप्स आपके लिए लाऊंगा, दिल्ली में किस तरीके से कैसे रहना है, और भी चीज़ें एक्सप्लोर करेंगे साथ साथ मिलकर। I love you guys, bye bye, tata.